कहानी की शुरुआत में हम कोरिया के सियोल में सियोंग वोन नाम की एक लड़की को देखते हैं। वोन एक बैंक में काम करती थी। आज जब वोन अपने घर आती है तो उसके बिल्डिंग का सिक्योरिटी गार्ड उसके मेल बॉक्स से ढेर सारे लेटर लाकर उसे देता है। ये सारे लेटर वोन की बचपन के दोस्त किम बोक ने उसे लिखा था। वैसे ही वॉन के बॉस ने उसे कुछ दिनों की छुट्टी दे दी थी, इसीलिए वो एक फेरी लेकर अपने दोस्त से मिलने मोडो आइलैंड की तरफ निकल जाती है। वोन भी मोडो आइलैंड पर अपने बचपन के दिनों में अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ वहां रहा करती थी। वोन जब वहां जा रही थी तो फेरीमैन उसकी खूबसूरती को देखकर उसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश करता है और उससे पूछता है कि तुम वहां क्यों जा रही हो, वहां तो सिर्फ नौ लोग ही बचे हैं और बाकी के सारे लोग सियोल चले गए। वोन कहती है कि वहां मेरे दादाजी रहते थे और मेरी बचपन की दोस्त भी। फेरीमैन भी उसी गांव से था, लेकिन दस साल से वो फेरी चला रहा था और अब वो भी सियोल में रहता था। लेकिन दिन के एक बार वो मोडो आइलैंड पर सामान लाने ले जाने का काम जरूर करता था। काफी सारे बातचीत के बाद वो दोनों मोडो आइलैंड पर पहुंचते हैं, जहां उसकी दोस्त किम उसका इंतजार कर रही थी। किम दिमाग से थोड़ी कमजोर थी, इसीलिए उसके लाइफ में बहुत कुछ चल रहा था, जो अभी आपको थोड़े ही देर में पता चल जाएगा। किम अपनी बचपन की दोस्त को सालों बाद देखकर बहुत खुश थी। वो उनको देखकर मोडो आइलैंड के बाकी के लोग भी बहुत खुश होते हैं, लेकिन किम की मदर इन लॉ वो उनको वहाँ देखकर थोड़ा भी खुश नहीं थी, क्योंकि वोन का परिवार उनके आइलैंड को छोड़कर शहर चले गए थे। तभी वोन को देखकर किम का हस्बैंड जोंग और उसका भाई चूल भी पत्ते चबाते हुए वहाँ आ जाता है। किम वोन को उन दोनों से इंट्रोड्यूस करवाती है। इसके बाद किम वोन को उसे अपने साथ उसके ग्रैंडपा के घर लेकर जाती है। वो दोनों वहाँ बैठकर अपने कुछ पुराने यादों को याद करने लगते हैं। तभी वहाँ पर किम की बेटी ही आ जाती है। वो अपनी बेटी से किम को हेलो कहने को कहती है तो वो वहाँ से भाग जाती है। वोन किम से पूछती है कि तुम्हारी बेटी कौन से स्कूल में है, तो वो कहती है वो स्कूल नहीं जाती, क्योंकि उसके फादर और ग्रैंडमा को लगता है कि अगर वो पढ़ लिख लेगी तो इस जगह को छोड़कर शहर भाग जाएगी। वो उन कहती है वो पढ़ लिख लेगी तो उसके लिए बहुत अच्छा होगा और शहर की लाइफ गांव की लाइफ से बहुत अच्छी होती है। इसके बाद किम वहां से चली जाती है और थोड़ी देर में जब वो वोन के लिए खाने का सामान लेकर वापस आती है तो वो देखती है कि वोन सो रही है। इसके बाद किम वापस अपने घर आकर अपने फैमिली के साथ डिनर कर रही थी। तभी उसका पति जोंग कहता है कि मैं रात के अंधेरे में मछली पकड़ने जाऊंगा, जिस पर किम अपने हस्बैंड से कहती है कि तुम हमेशा खाली हाथ लौटते हो, इससे अच्छा मत जाओ। लेकिन जोंग गुस्सा करने लगता है और अपनी बेटी को अपने साथ लेकर वहां से चला जाता है।
जोंग के वहाँ से जाने के बाद किम का देवर चुल उसके कमरे में आता है और उसका रेप करने लगता है, लेकिन किम उससे कुछ नहीं कहती क्योंकि वो बेचारी मजबूर थी। फिर थोड़ी देर के बाद जब जोंग घर वापस आता है तो किम अपनी बेटी को देखकर थोड़ा खुश होती है और जब वो फिशिंग बास्केट को देखती है तो वो खाली था। इसके बाद जब वो दोनों कमरे में जाते हैं तो जोंग बेड पर पत्तों को देखकर समझ जाता है कि उसका भाई उसके गैर मौजूदगी में वहाँ आया था। किम जोंग से कहती है कि तुम मछलियाँ पकड़ने मत जाया करो, तुम्हारे गैर मौजूदगी में तुम्हारा भाई मेरे साथ ठीक नहीं करता। ये सुनते ही जोंग उसे एक लात मारकर नीचे गिरा देता है और कहता है कि मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि तुम मेरे और मेरे परिवार के साथ इज्जत से पेश आया करो। अगली सुबह हम किम को अपने घर वालों के साथ काम करते हुए देखते हैं। किम बहुत मेहनत करती थी, वो किसी जानवर से भी ज्यादा मेहनत करती थी। वो लोग जब थक जाते हैं तो टी ब्रेक लेते हैं और खाते पीते हैं। इसी आइलैंड पर एक बूढ़ा भी रहता था जो कुछ बोल नहीं सकता था और बैठकर बस पत्ते खाता रहता था। इसके बाद किम वोन के लिए खाना लेकर उसके घर जाती है। फिर वो दोनों डिसाइड करते हैं कि वो दोनों अपने बचपन के दिनों की तरह तालाब में नहाने जाएंगे। किम तालाब पर वोन के कपड़े भी धोने लगती है। वो वोन के कपड़े को देखकर सोचती है कि इसके कपड़े कितने मुलायम और सुंदर है, काश मेरे पास भी ऐसे कपड़े होते। कपड़े धोकर वो दोनों तालाब में नहाने लगते हैं, जहां किम वोन के बॉडी को देखकर उससे बोलती है कि तुम कितनी वाइट और सॉफ्ट हो, और फिर वो मजाक मजाक में वोन को गलत तरीके से टच करके उसे डरा देती है। लेकिन वोन उसके बातों का बुरा नहीं मानती और पानी में उसके साथ खेलने लगती है। अगले दिन हम फेरी मैन को देखते हैं। वो शहर से अपने साथ मिन नाम की एक लड़की को लेकर आता है। ये एक प्रोस्टिट्यूट थी जिसे हर कुछ दिनों पर जोंग अपने घर पर बुलाकर उसके साथ बहुत ही गंदे तरीके से इंटीमेट होता था। जोंग घर के अंदर था और किम घर के बाहर बैठकर भुक्कड़ की तरह खा रही थी। किम के लिए यही वो मौका होता था जब वो बेचारी पेट भरकर खाती थी। तभी वॉन वहाँ ही के साथ आती है तो किम वॉन को उसे वहाँ से लेकर जाने को कहती है। वॉन किम से पूछती है कि ये सब क्या चल रहा है तो वो उसे कुछ नहीं बताती और अपनी बेटी को वहाँ से लेकर चली जाने को कहती है। थोड़ी देर के बाद जब मिन घर से बाहर आकर अपना मेकअप ठीक कर रही थी तभी वहाँ ही वापस आ जाती है और वो उस प्रोस्टिट्यूट को एक जोरदार टपली मारकर वहाँ से भाग जाती है। जिसके बाद मिन किम से कहती है, मैं यहाँ आना नहीं चाहती, लेकिन तुम्हारा पति मेरे बॉस को तीन गुना पैसे देकर मुझे यहाँ जबरदस्ती बुलवाता है। फिर मिन उससे कहती है कि तुम इस जानवर के साथ कैसे रह लेती हो, यहाँ से भाग। जिस पर किम कहती है कि अगर मैंने कभी कोशिश भी की तो वो मुझे जान से मार देगा।
मीन कहती है, तुम यहाँ से सियोल भाग जाओ, वहाँ तुम्हें कोई ढूंढ नहीं पाएगा। इसके बाद हम किंग को शहद निकालते हुए देखते हैं। तभी उसका हस्बैंड उससे खाने के बारे में पूछता है तो वो कुछ नहीं बोलती, जिसके बाद जोंग एक पत्थर फेंक कर मक्खियों के छत्ते को गिरा देता है। किम जब मक्खियों से बचकर भागने लगती है तो उसका मक्खियों से बचने वाला हेलमेट नीचे गिर जाता है और वो मक्खियाँ किम को काट लेती है। घर आकर जब किम अपने जख्मों को हवा कर रही थी तो उसका हस्बैंड उससे कहता है कि कल सुबह बोट आने वाली है, तुम जाकर शहद निकाल लो। किम बोलती है, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, तुम शहद तीसरे दिन भेज देना। जिस पर जोंग एक डब्बा फेंक कर किम को मारता है और फिर उसे हल्दी लाकर अपने जख्मों पर लगाने के लिए देता है। इसके बाद किम वॉन से मिलने जाती है तो वो योगा कर रही थी। वो उससे कहती है कि तुम अपने हस्बैंड को किसी और के साथ इंटीमेट होने कैसे दे सकती हो। किम उसकी बातों को इग्नोर करके उसके साथ फ्लोर पर लेट जाती है और उसके सॉफ्ट चिक को अपने चिक के साथ टच करने लगती है। दोस्तों, इस कहानी को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो इस वीडियो को लाइक करके मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करने में उतना वक्त नहीं लगता जितना वक्त मुझे आप लोगों के लिए इस तरह के वीडियो बनाने में लग जाता है। इसके बाद किम वापस अपने घर जाती है और कपड़े निकालने लगती है। तभी वो देखती है कि उसके हस्बैंड के पॉकेट में उसके बेटी का अंडरवेयर पड़ा हुआ है। वो वहाँ से गुस्से में अपनी बेटी के पास जाती है जहाँ वो मेकअप लगा रही थी। किम उससे पूछती है कि तुम ये क्या कर रही हो, तो वो कहती है कि मैं चाहती हूँ कि पापा मुझसे प्यार करे, इसीलिए मैं मेकअप कर रही हूँ। किम अपनी बेटी से पूछती है कि ये चीजें तुम्हें किसने दिया, क्या तुमने इसे किसी से चुराया है? तो वो कहती है नहीं, ये मुझे पापा ने दिया था। किम बहुत गुस्सा हो जाती है और उससे उसके अंडरवेयर के बारे में पूछने लगती है। तभी उसके चिल्लाने की आवाज सुनकर जोंग वहाँ आ जाता है। किम उसे देखकर चुप हो जाती है और अंडरवेयर को छुपा लेती है, लेकिन तभी जोंग एक लात मारकर बेचारी किम को सेट कर देता है और उससे कहता है कि चुड़ैल, तुम बच्चे को खूबसूरत होते हुए देखकर उससे जलती हो। वो मेकअप उसके मुंह पर फेंक देता है और कहता है, लो तुम भी इसे अपने भद्दे चेहरे पर लगा लो। और फिर जोंग किम को वहाँ से जाने के लिए कहता है तो उसकी बेटी उसके गोद में आकर बैठ जाती है और जोंग उसे गलत तरीके से टच करने लगता है। इधर हम वोन को देखते हैं, वो वापस से सियोल जाने वाली थी। तभी किम वहाँ आती है तो वोन पीछे से आकर उसे हग करती है और जब वो उसके फेस पर नेल पॉलिश को देखती है तो वो उसे ब्लड समझकर उससे उसके बारे में पूछती है, जिस पर किम वोन से पूछती है कि क्या तुम मुझे और मेरी बेटी को अपने साथ सियोल लेकर चलोगी? तो वोन उसे अपने साथ ले जाने से साफ मना कर देती है। वोन कहती है अभी मेरी फाइनेंशियल कंडीशन उतनी अच्छी नहीं है, नेक्स्ट टाइम मैं पक्का तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊंगी।
जिस पर किम वोन के सामने अपने हाथ जोड़ने लगती है और वो उससे कहती है कि मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, तुमसे भीख मांगती हूँ, प्लीज़ तुम मुझे नहीं तो मेरी बेटी को यहाँ से लेकर चली जाओ। वोन उससे पूछती है कि आखिर ऐसी क्या बात हो गई जो तुम अपनी बेटी को अकेले मेरे साथ भेजना चाहती हो? तो वो उसे बताती है कि मेरे हस्बैंड की नज़र मेरी बेटी पर है, प्लीज़ तुम उसे अपने साथ लेकर चले जाओ। वोन उसके बातों को सुनकर उसके ऊपर बहुत गुस्सा करने लगती है। उसे लग रहा था कि किम उसके साथ सियोल जाने के लिए झूठी कहानी बना रही है, इसीलिए वो उसे और उसकी बेटी दोनों को ही अपने साथ ले जाने से साफ़ मना कर देती है। और ये सारी बातें मोडो आइलैंड की एक दूसरी औरत सुन लेती है। अगले दिन ही पहाड़ों के चट्टानों पर बैठी थी, तभी वॉन उसके पास जाकर बैठ जाती है और उससे पूछने लगती है कि क्या तुम्हारे पापा तुमसे प्यार करते हैं? तो वो कहती है हाँ। फिर वॉन पूछती है कि तुम्हारे पापा तुम्हें किस तरह से प्यार करते हैं? तो वो शर्माने लगती है। तभी जोंग की माँ और वो औरत वहाँ आ जाती है जिसने पिछले रात किम और वॉन की बातें सुनी थी। ग्रैंड माँ ही के किताबों को फेंक देती है और अपने पड़ोसी को वहाँ से ही को अपने साथ ले जाने को कहती है। ही के जाने के बाद उसकी ग्रैंड माँ वॉन से कहती है कि तुम्हें किम के बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए, वो पागल है। और वो वॉन को ये भी बताती है कि ही जोंग की अपनी बेटी नहीं है। और फिर ग्रैंड माँ वॉन को जितनी जल्दी हो सके उस आइलैंड से चले जाने को कहती है। नेक्स्ट सीन में हम जोंग को सोते हुए देखते हैं। तभी किम उसके पास आकर उसके पॉकेट से पैसे और चाबी चुरा लेती है और फिर वो अलमीरा खोलकर वहाँ पड़े एक सीक्रेट टेलीफोन से मिन को फ़ोन करती है और उससे कहती है कि मैं यहाँ से भागकर सियोल जाना चाहती हूँ। इसके बाद अगली सुबह किम अपनी बेटी को लेकर घर से भाग जाती है। वो उसे अपने साथ लेकर पोर्ट के तरफ़ जा रही थी। वो लोग बोट को अपनी तरफ़ आते देखकर बहुत खुश होते हैं। बोट वही प्रोस्टिट्यूट मिन लेकर आ रही थी। किम को लगने लगा था कि शायद अब उसकी और उसकी बेटी की ज़िंदगी बदलने वाली है, लेकिन बोट जैसे ही करीब आता है, किम देखती है कि वो बोटमैन कोई और नहीं बल्कि वही है जो हर सुबह उसके हस्बैंड के साथ आइलैंड से शहद और सब्ज़ियाँ शहर लेकर जाता था। किम उसे देखकर डर जाती है और मिन से कहती है कि तुम्हें इसे लाने की क्या ज़रूरत थी, जिस पर मिन कहती है इतनी सुबह मुझे बस यही मिला। फेरी मैन कहता है मुझे तुम्हारे घर के पर्सनल मामलों में मुझे तो अपने पैसों से मतलब है, मैं तुम्हें सियोल पहुंचा दूँगा। किम फौरन जोंग के जेब से चुराए सारे पैसे निकाल कर उसे दे देती है, लेकिन तभी जोंग वहां आने लगता है। मिन और किम फेरी मैन से जल्दी चलने को कहती है, लेकिन वो वहीं पर पैसे गिनने लगता है। वो पैसा भी गिन लेता है, लेकिन उन्हें लेकर नहीं जाता और सिगरेट पीने लगता है। वो लोग उससे उन्हें वहाँ से अपने साथ लेकर चलने के लिए रिक्वेस्ट कर रहे थे, लेकिन वो उन्हें नहीं ले जाता क्योंकि वो जोंग का साथ दे रहा था।
जोंग वहाँ आता है और किम को बालों से खींचते हुए अपने साथ लेकर जाता है। वो पूरे रास्ते किम को मारते हुए अपने बस्ती की तरफ बढ़ रहा था। जोंग की माँ और उसकी पड़ोसी बस खड़े होकर तमाशा देखते रहते हैं। ऊपर से वो जोंग से कहती है कि इस कुतिया के टांगे तोड़ दो। बेचारी मिन किम को बचाने की कोशिश करती है। वो चुल से किम को बचाने को कहती है तो वो हरामी उसके साथ बदतमीजी करने लगता है और उसे वहाँ से लेकर जंगल की तरफ निकल जाता है। लेकिन इन सब के बीच एक मात्र ही ही ऐसी थी जो अपनी माँ को बचाने की कोशिश लगातार कर रही थी, इसीलिए जोंग उसे भी मारने लगता है और फिर वो ही को पकड़कर अपने साथ लेकर जाने लगता है। जिसके बाद किम एक पत्थर लेकर ही को बचाने जाती है तो उसकी एक पड़ोसी उसे पत्थर छीन लेती है और कहती है कि तुम अपने हस्बैंड को नहीं मार सकती। जोंग की माँ कहती है कि उसने तुम्हें और तुम्हारी बेटी दोनों को अपनाया, तुम्हें उसका एहसानमंद होना चाहिए। जिस पर किम कहती है मैं नहीं जानती कि मेरी बेटी का बाप कौन है, क्योंकि तुम्हारे बेटों के जैसे ही बहुत सारे कमीनों ने मेरा बलात्कार किया है। ये सुनकर जोंग वापस वहाँ आता है और फिर से बहुत ही बेरहमी से किम को मारने लगता है। लेकिन तभी ही अपने मॉम को बचाने के लिए आती है तो जोंग के धक्का देने से ही कसर एक पत्थर से जाकर टकराता है और वो मर जाती है। ही के मरने के बाद किम पूरा पागलों की तरह करने लगती है। उसकी बेटी ही जो उसकी खुशी का एक लौता जरिया थी, अब वो उसे छोड़कर जा चुकी थी। इसके बाद जोंग एक ऑफिसर को ही का डेथ रिपोर्ट रजिस्टर करवाने के लिए बुलाता है। वो किम से पूछता है कि ये बच्ची कैसे मरी, तो किम कह देती है कि इसे मेरे पति ने मारा। जिसके बाद जोंग ऑफिसर से कहता है कि सर दरअसल बात ये है कि किम अपनी बेटी को लेकर इस आइलैंड से जाना चाहती थी। मैंने इससे कहा भी था कि अगर तुम जाना चाहती हो तो चली जाओ, लेकिन ही को मेरे पास छोड़ दो। मैंने इसे अपनी नई जिंदगी शुरू करने के लिए कुछ पैसे भी दिए थे, लेकिन ही इसके साथ जाना नहीं चाहती थी। सौतेली होने के बावजूद भी वो मेरे पास रहना चाहती थी, इसीलिए जाने से पहले वो मुझसे आकर लिपट गई। लेकिन जब किम उसे जबरदस्ती मुझसे खींच कर ले जाने लगी तो वो गिरकर पत्थर से टकरा गई और मर गई। तभी वहाँ वॉन भी आ जाती है जो अब तक सो रही थी। ऑफिसर जब वॉन से पूछते हैं कि क्या ये सच बोल रहा है तो वो कहती है मुझे पता नहीं क्योंकि मैं सो रही थी। जिसके बाद ऑफिसर ही के मौत को एक एक्सीडेंट बताकर वहाँ से जाने लगता है और जाते वक्त आइलैंड के लोग ऑफिसर को ढेर सारा वेजिटेबल, प्योर हनी एंड बहुत सारा मनी भी देते हैं। तभी वॉन भी अपना बैग लेकर वहाँ आने लगती है ताकि वो भी वहाँ से चली जाए, लेकिन ग्रैंड माँ फेरी मैन को उसके बिना ही निकल जाने को कहने लगती है ताकि वॉन अकेले में ऑफिसर को कुछ बता ना दे। इसके बाद शाम को चुल वॉन के लिए सूप लेकर आता है और उससे कहता है ये किम ने तुम्हारे लिए दिया है, लेकिन वॉन सूप पीकर बेहोश हो जाती है। और फिर रात को चुल वॉन के पास वापस आता है और उसके साथ गलत काम करने की कोशिश करता है, लेकिन तभी किम वहाँ एक जलता हुआ लकड़ी लेकर आती है, जिसे देखकर चुल थोड़ा डर जाता है और वहाँ से चला जाता है। चुल के जाने के बाद किम वॉन को बैठकर देखने लगती है और अपने बचपन के दिनों को याद करने लगती है, जब किम ने उसे बांसुरी बजाना सिखाया था और उसे किस किया था। लेकिन उस दिन कुछ लड़कों ने वॉन के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की थी तो किम ने वॉन को बचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगा दी और उन लड़कों ने उसका रेप कर दिया था। इसके बाद प्रेजेंट टाइम में अगले दिन जब वॉन को होश आता है तो उसे खूब उल्टियाँ होती है और आज उसकी तबीयत बहुत खराब थी। इधर किम अपनी बेटी को अपने घर में ही दफन कर देती है। तभी ग्रैंडमा वहाँ आती है और किम से कहती है कि बारिश गिरने से पहले हमें सारे आलुओं को खेतों से खोदकर बाहर निकालना पड़ेगा। इसके बाद जोंग शहद बेचने शहर निकल जाता है और आज भी वॉन वापस नहीं जा पाती क्योंकि वो अभी भी नशे में सोई हुई थी। इसके बाद हम मोडो आइलैंड के सारे महिलाओं को खेतों में काम करते हुए देखते हैं। सारे लोग काम से थककर ब्रेक ले लेते हैं, लेकिन किम काम करती रहती है। किम घंटों काम करती है और एकदम पागलों की तरह पूरे खेत के आलू अकेले ही निकाल देती है। तभी बादल आते हुए देखकर किम बादलों की तरफ देखने लगती है और बादलों की तरफ देखते हुए उसे पता नहीं क्या हो जाता है। वो बहुत घबरा जाती है और जाकर पानी पीने लगती है। वो पानी पीने के बाद अपने पड़ोसियों से कहती है कि मैंने बहुत देर तक सूरज को देखा और उसने मुझसे बातें की, जिस पर उसके पड़ोसी हंसने लगते हैं और कहते हैं कि तुम अपनी बेटी के मरने के बाद आधी से पूरी पागल हो गई हो। जिसके बाद किम अपने बकेट से एक बड़े से सिकल को निकालकर अपने एक पड़ोसी को मार देती है और बारी बारी करके दो और पड़ोसियों को भी मार देती है, लेकिन वो उस बूढ़े को नहीं मारती जो कभी कुछ नहीं बोलता, बस पत्ते खाता था। फिर जब ग्रैंडमा वहाँ आती है तो अपने पड़ोसियों को मरा देखकर वहाँ से भाग जाती है, जिसके बाद किम उसे ढूंढने लगती है। उसे ढूंढते ढूंढते पूरी रात गुजर जाती है, लेकिन ग्रैंडमा उसे कहीं नहीं मिलती। अगली सुबह हम वॉन को सवेरे उठकर आइलैंड के एक पब्लिक टेलीफोन के पास जाते हुए देखते हैं ताकि वो किसी को फोन करके वहाँ से निकलने के लिए बोट मंगवा सके, लेकिन किसी ने टेलीफोन के तार को काट दिया था। तभी ग्रैंडमा वहाँ आती है जो कि बहुत डरी हुई थी। वो वॉन को बता रही थी कि किम पागल हो गई है और तभी किम वहाँ आकर वॉन को एक पंच मारकर बेहोश कर देती है। ग्रैंडमा किम से बचने के लिए इधर उधर भागने लगती है, लेकिन वो भागते भागते पहाड़ी के चोटी पर पहुंच जाती है। अब उसके आगे मौत और पीछे खाई था। तभी ग्रैंडमा बोट को वापस आते हुए देखती है तो किम से कहती है कि जोंग वापस आ रहा है, वो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा। लेकिन तभी पैर फिसलने से ग्रैंडमा पहाड़ों से नीचे गिरकर मर जाती है।
जोंग, चुल और फेरीमैन तीनों अब आइलैंड पर वापस आ चुके थे। चुल एक पौंड में अपना मुंह धो रहा था, तभी किम सिकल के साथ वहां आ जाती है। चुल अभी भी बाज नहीं आता, वो गलत तरीके से किम को टच करने लगता है और किम सिकल से सीधे उसके गले पर हमला करती है और उसका सर काट कर बॉडी से अलग कर देती है। लेकिन वॉन किम का गला काटते हुए देख लेती है, जिसके बाद किम वॉन के भी पीछे पड़ जाती है। इधर हम जोंग को देखते हैं, वो उस फेरी मैन के साथ आ रहा था। वो लोग उसी तालाब के पास पानी पीने के लिए रुकते हैं। तभी फेरी मैन के बर्तन में ऊपर से खून का एक बूंद गिरता है। वो लोग जब ऊपर देखते हैं तो पेड़ के ऊपर चूल का सर था। तभी किम सिकल के साथ वहां पहुंच जाती है। वो जोंग को मारने ही वाली थी, लेकिन वॉन वहां आकर चिल्ला देती है, जिससे जोंग बच जाता है और सिकल फेरीमैन के हाथों में लग जाता है। फिर जब वो जोंग को दोबारा से मारने जाती है तो वो उसे पकड़ लेता है और उसे खूब मारता है। इसके बाद जोंग किम को घर लाकर उसके हाथों को बांध देता है और उसे मारते हुए पूछता है कि तुमने मेरे परिवार को क्यों मारा, जिस पर वो कहती है तुमने मेरी बेटी को क्यों मारा। इसके बाद जोंग बड़े से छुरे को लेकर किम को मारने के लिए आगे बढ़ता है तो वॉन उसे रोकने की कोशिश करती है, लेकिन जोंग उसकी नहीं सुनता और उसके बालों को पकड़ लेता है और फिर वो वॉन को किम के पास ले जाकर उससे कहता है कि मैं तुम्हें मारकर इससे शादी कर लूंगा। वो किम को छुरी दिखा रहा था, लेकिन किम उस छुरी को चाट कर जोंग को सेड्यूस करने लगती है और जैसे ही जोंग के हाथों से छुरी गिरता है, किम जोंग के उंगलियों में दांत काट लेती है। जोंग दर्द के कारण वॉन को भी छोड़ देता है। फिर जब जोंग किम को कुल्हाड़ी से मारने वाला था तो उससे पहले किम एक छुरे को जोंग के दिल में घुसा देती है। इसके बाद किम खुद के हाथों को भी खोल लेती है और फिर वो बार बार जोंग को छुरी से स्टैब करने लगती है। तभी वहाँ फेरीमैन आता है तो वॉन उसे अपने साथ लेकर भाग जाती है। किम बहुत ही बेरहमी से जोंग की हत्या कर देती है। इधर वॉन और फेरीमैन उस आइलैंड से निकलने ही वाले थे, लेकिन उन्होंने फेरी की रस्सी नहीं खोली थी। फेरीमैन फेरी से उतरकर रस्सी खोलने जाता है और तभी किम वहां आकर फेरीमैन के ऊपर हमला कर देती है, लेकिन वॉन बच जाती है और वो फेरी लेकर निकल जाती है। अब हम कुछ दिनों के बाद किम को देखते हैं। वो अपना भेष बदलकर दूसरे फेरी के जरिए सियोल जा रही थी। वो अपने साथ वॉन की बांसुरी भी लेकर जा रही थी। सियोल पहुंचकर किम जब उस बोटमैन को पैसे देती है तो वो उसके पैसे वापस कर देता है, क्योंकि उसे पता था कि उसके पास पैसे नहीं है और पैसों के लिए कोई उसका गलत इस्तेमाल कर सकता है। इसके बाद हम वॉन को देखते हैं, जिसे पुलिस ने मोडो आइलैंड पर हुए मर्डर के लिए अपने कस्टडी में ले लिया था।
वो पुलिस स्टेशन में सोई हुई थी, तभी किम एक हथौड़ा लेकर उसके पास आती है। वो बचने के लिए जब ऑफिसर के पास जाती है तो वो देखती है किम ने उसे भी मार दिया है। इसके बाद वो खुद ही किम से लड़ने लगती है, लेकिन वो उसके आगे बहुत ही कमजोर थी, इसीलिए वो खुद को बचाने के लिए जेल के अंदर बंद कर लेती है। इसके बाद किम अपना फ्लूट उठाती है जो उसे वॉन ने अपने बचपन के दिनों में दिया था, और वो फ्लूट को वॉन को देकर उसे बजाने को कहती है। और इसी दौरान किम जेल के गेट को खोलने लगती है जिसके अंदर वॉन ने खुद को बंद किया था। तभी पीछे से ऑफिसर वॉन को दो गोली मारता है क्योंकि उसमें अभी भी थोड़ी जान बाकी थी। जिसके बाद किम वापस से हथौड़ा उठाती है और ऑफिसर को मार देती है। इसके बाद किम हथौड़े को लेकर वापस से वॉन को मारने के लिए बढ़ती है, लेकिन तभी वॉन बांसुरी खोलकर किम के गले में घुसा देती है। जिसके बाद किम अपने गले से बांसुरी को वापस निकालती है और वॉन से उसका दूसरा टुकड़ा लेकर उसे जोड़कर वापस से वॉन को देकर उसे बजाने को कहती है। वॉन रो रही थी तो किम उसके आंसू भी पोंछती है और जब किम वॉन के बजाय फ्लूट के म्यूजिक को सुनती है तो वो अपने कुछ पुराने दिनों को याद करती है और फाइनली वो मर जाती है। इसके बाद हम मोडो आइलैंड पर बचे उस आखिरी बूढ़े को देखते हैं जिसकी मौत अचानक ही हो जाती है। मूवी के एंड में हम वॉन को देखते हैं, उसे अपने डस्टबिन में किम के भेजे कुछ पुराने लेटर मिलते हैं जिसमें वो बताती है कि वो उसे कितना मिस करती थी। वॉन को अपने किए पर बहुत अफसोस था क्योंकि उस दिन उसने किम की बेटी को मरते हुए देखा था, लेकिन उसने भी ऑफिसर से कुछ नहीं कहा, जिस वजह से किम उसे भी मारना चाहती थी क्योंकि सबके तरह उसने भी उसे धोखा दिया था। तो दोस्तों ये स्टोरी आपको कैसी लगी मुझे comment करके जरूर बता देना, और जो लोग भी मेरे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं वो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करके मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वैसे दोस्तों कुछ ही दिनों पहले मैंने द वेल को एक्सप्लेन किया था जिसकी स्टोरी बहुत ही अमेजिंग है। अगर आप लोगों ने अब तक उसे नहीं देखा तो रिलेटेड वीडियोस पर क्लिक करके उसे जरूर से देख लेना, मैं आपको गारंटी देता हूँ ये आपके होश उड़ा देंगे। तो वेल गाइस आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलता हूँ किसी मजेदार से।